जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपका संस्कृत का पेपर सॉल्व कराने वाला हूं, तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें। मेरे पास दो सेट पेपर है, पहला है 818 डीओ और दूसरा है 818 डीएस। यही दो पेपर मैं सॉल्व कराने वाला हूं। देखिए मैं बच्चों से पेपर मांग के लाता हूं, उसके बाद सोल्यूशन यहाँ पे कराता हूं, ठीक है। तो मैं दो पेपर पाया हूं, 818 डीओ का और 818 डीएस का। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें और आप भी सभी क्वेश्चनों को मैच कराकर मुझे कमेंट में बताइए कि आपने कितने क्वेश्चनों का सही जवाब दिया है। बहुविकल्पी क्वेश्चन हम सबसे पहले कराने वाले हैं दोनों सब्जेक्टों का, दोनों पेपरों का, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला जो बहुविकल्पी प्रश्न है यहाँ पे हम कराते हैं। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लिए इतना मेहनत करते हैं तो आपका भी हक बनता है कि वीडियो को लाइक जरूर कर दें, ठीक है। देखिए यहां पर प्रश्न नंबर एक और दो ये गद्यांश पर आधारित है। गद्यांश आपका यहां पर दिया है, संस्कृत भाषा विश्वस्य सर्वासु भाषासु प्राचीनता प्राचीनतमा विलुज्ञान विज्ञान संपन्ना सरला सुमधुरा हृदयाचेति सर्वेरपि प्राच्य पाश्चात्या विद्याद वीरे कश्वारे रोरकीयते भारतीय विद्या विशारदस्तु संस्कृतम नाम दैवी वाज्ञान व्याख्याता महर्षि इति संस्कृत भाषा ही गिरवाण वाणी नाभा सांसद समानता। तो दोस्तों ये आपका गद्यांश है। अब इस गद्यांश से या इस गद्यांश पर आधारित दो क्वेश्चन पूछा गया है। जो पहला क्वेश्चन पूछा है, उक्त गद्यांश शीर्षक अस्ति। ये जो गद्यांश है इसके शीर्षक कौन है, ठीक है। इस गद्यांश के शीर्षक कौन है? तो दोस्तों ये जो गद्यांश है संस्कृत भाषा, तो संस्कृत भाषाया गौर गौरवम, ठीक है। इसके शीर्षक कौन है? संस्कृत भाषायाम गौरवम। क्लियर। दूसरा है दोस्तों, सर्वासु भाषासु प्राचीनतमा भाषा का अस्ति। सबसे पुरानी भाषा कौन सी है? तो संस्कृत सबसे पुरानी भाषा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, देखिए यहाँ पे जो सभी क्वेश्चन बहुविकल्पी में करा दे रहा हूं, आप अपने पेपर में मैच करा लीजिए आपने कितना सही किया है कितना गलत किया है। तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों, श्रृंगेरी पीठम कुत्र अस्ति। तो श्रृंगेरी कहाँ के थे दोस्तों? वो थे मैसूर प्रदेश के, ठीक है। और चौथा है दोस्तों, श्रीमद् भगवत गीताया प्रतिपाद्य विषय अस्ति। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो निष्काम कर्म के लिए है, ठीक है। मद भगवत गीता में क्या बताया जाता है? निष्काम कर्म के बारे में बताया जाता है, ठीक है। हो गया चौथा क्वेश्चन, मैच करा लिया आपने। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फाइव पर।
क्वेश्चन नंबर फाइव आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, मुढ़े पाषाण खंडेशु रत्न संज्ञा विद्यते सुक्ति उद्धृतो अस्ति। तो दोस्तों ये जो है मुढ़े पाषाण किस से लिया गया है, किस सूक्ति से, किस पाठ से? तो यहाँ पर है सूक्ति सुधा से, ठीक है, क्लियर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पृथिव्याम कति रत्नानि सन्ति। तो पृथिव्याम कति रत्नानि, पृथ्वी के कुल कितने रत्न हैं? तीन रत्न हैं। तो त्रीणि, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, त्रीणि। कौन कौन से रत्न हैं? जल है, अन्न है और अच्छे वचन, ये तीन रत्न है पृथ्वी के, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, क्षीयन्ते खलु भूषणानि संततम। तो ये दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सी का, वे वांग भूषणम, ये क्या हो जाएगा? वांग भूषणम इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक एट है, शंखचूडः कह आसीत। तो शंखचूडः एक क्या था? सर्प था, अर्थात नागः आसीत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर जो नाइन है, विनय रामनाथस्य कह आसीत। तो विनय रामनाथ का क्या था? वो परम मित्र था। तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राइट, मित्रम, ठीक है। Question number ten, question number ten बोला है, सिख धर्मस्य गुरु गोविंद सिंह कतम गुरु आसीत। तो वो थे दस, यानी सिख धर्म के जो गुरु गुरु गोविंद के गुरु थे, वो धर्म के वो कौन से नंबर के गुरु थे, कौन से या कितने नंबर के गुरु थे? दसवें नंबर के गुरु थे, ठीक है, दसवें गुरु थे। क्लियर हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number eleven, I hope आपने जो भी क्वेश्चन किया है board exam में यहाँ तक आपने सब सही किया होगा। आगे के जो क्वेश्चन हम बताने वाले हैं उसको देखिए। अब हम आते हैं उपभाग ख में। उपभाग ख का मतलब यहां से व्याकरण में, व्याकरण से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, यण प्रत्याहार के वर्ण हैं। तो यण प्रत्याहार के जो वर्ण है दोस्तों वह होता है य व र ल। तो ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा राइट, क्योंकि ऑप्शन नंबर बी में हमें दिख रहा है य व र ल। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ई का उच्चारण स्थान है मूर्धा, दंत, कंठ या तालु। तो दोस्तों ई आप बोल के देखो, ई ई कहां से निकल रहा है आवाज? तालु से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तालु, ठीक है। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, शांतः में संधि है। तो शांतः में संधि जो है दोस्तों वो परसवर्ग संधि है, परस वर्ण संधि है। क्लियर। चलिए फटाफट हम करते चलते हैं दोस्तों, ज्यादा समय नहीं देंगे क्योंकि ये सब बहुविकल्पी टाइप क्वेश्चन है, इसको फटाफट हम देखते चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निराश्रित का संधि विच्छेद है। तो निराश्रित का संधि विच्छेद जो है वह हो जाएगा निह धन आश्रित। क्लियर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, पितृभी पद किस विभक्ति एवं वचन का रूप है?
पितृभि, तो पितृभि जो होता है दोस्तों वो तृतीय विभक्ति बहुवचन का रूप होता है। नेक्स्ट चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। तो क्वेश्चन नंबर जो 16 है उसमें बोला है आपसे, यहां पर दिख रहा होगा आपको, नदी पद का पंचमी विभक्ति बहुवचन का रूप है। तो क्वेश्चन नंबर 16 का दोस्तों हो जाएगा right answer option number B नदीभ्य। क्या हो जाएगा? नदीभ्य। क्वेश्चन नंबर 17 है, भविष्यामः रूप किस लकार का है? तो भविष्यामः, भविष्यामः किसका है दोस्तों? लिट लकार का। ओके, क्वेश्चन नंबर 18 है, तिष्ठसि, तिष्ठसि रूप है। तो तिष्ठस रूप दोस्तों लट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 है दोस्तों, गजानन में समास है। तो गजानन में बहुव्रीहि समास है। ठीक है, कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास। क्वेश्चन नंबर 20 है, महाशय का समास विग्रह है। महाशय का महान आशय यस्य सह, यही इसका क्या हो जाएगा? समास विग्रह। I hope आपने जितने भी क्वेश्चन मैच कराए हैं आपने board exam में सब सही करके आए हैं और आपका सही मैच यहाँ से भी हो रहा है। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूं आप बेहतर तरीके से जवाब दे के आते हैं board exam में। इतना आप ध्यान दिया करें कि board exam में आपके बहुविकल्पी जितने भी क्वेश्चन हो वो गलत ना हो, बार बार पढ़ें, ध्यानपूर्वक जवाब दें, गलत जवाब आपको नहीं देना है। ठीक है, तो चलो दोस्तों हम नेक्स्ट पेपर का सोल्यूशन देख लेते हैं। अगला जो मेरे पास पेपर है वो है 818 डीएस। अब इसके भी बहुविकल्पी प्रश्नों को हम देख लेते हैं। ठीक है, अब देखिए दोस्तों बहुविकल्पी प्रश्न यहाँ पे दो गद्यांश दिया गया, इसी पर आधारित दो क्वेश्चन पूछे गए। ठीक है, तो पहला जो ये गद्यांश है पहले इसको हम पढ़ते हैं। बोला है, आ ही भवत सिंधुवेलाम यावत विकिरणा भारत गौरव गाथा कालिदासेन स्वीकृति सुपनिष्वद्धा रघुवंशे मेघे कुमार संभवे च भारत देशस्य विविध भूभा-, भूभागानां गिरिकानादीनां यादृक् स्वाभाविकं मनोहारी च चित्रणं लभ्यते स्वच्छाक्षु अनवलोक्य तत्संभवमस्ति। तो दोस्तों ये जो पहला है दोस्तों क्वेश्चन बोला है उक्त गद्यांश का शीर्षक है। तो उक्त गद्यांश का शीर्षक है कालिदास, तो यहाँ पे हो जाएगा कवि गुरु कालिदासे या दास। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पहले क्वेश्चन का। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसको भी हम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत गौरव गाथा केन स्वीकृति सुणुपनिषद्धा। तो भारत गौरव निशा यहां हो जाएगा काली देसेन। ठीक है, काली दासेन।
थ्री नंबर क्वेश्चन है, सावित्री बाई कस्य समाज सुधारक पत्नी अस्ति। तो वो ज्योति राव गोविंद राव इनके पत्नी थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है, द्रोण केन मनसा प्रत्यभाषत। द्रोण केन मनसा प्रत्यभाषत और दुगम अप्रतिमा। पांचवा नंबर है दोस्तों, वाणी कम सम्मल करोति, ठीक है, समलंग करोति, वाणी कम समलंग करोति वह पुरुष होता है, ये हो जाएगा पुरुषम। क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों, अविज्ञाते जलाशय किम न करणीयम। तो अब बिना जाने अनजाने जल में क्या नहीं करना चाहिए, न भोजन न ही शयनन, ठीक है, ये आपको नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन। यहाँ पे आपको सभी क्वेश्चन दिख रहे होंगे, सेवन और एट। क्वेश्चन नंबर सेवन है, श्रद्धावान किम लभते। तो श्रद्धावान जो होते हैं उन क्या होते हैं, पूजनम होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट है, गांधीना पूरा नाम किम आसीत। गांधी जी का पूरा नाम है Mohandas Karamchand Gandhi. Option number C right हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं अब, question number nine. Question number nine है, नागानंद नाटकस्य रचयिता कह आसीत। तो नागानंद नाटक जो है वो हर्षवर्धन जी हैं, ठीक है, क्लियर। इसके रचयिता कौन है, हर्षवर्धन जी, ठीक। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, चिकित्सक की कर्मस्थ। चिकित्सा का जो होते हैं उनका काम क्या होता है, तो उनका होता है रोगियों का चिकित्सा करना, देख रेख करना, ठीक है। अब आते हैं उपखंड ख में, अर्थात ग्रामर में आते हैं, व्याकरण में आते हैं। तो व्याकरण बोला है अक प्रत्याहार के वर्ण हैं, अ क। आपने महेश्वर सूत्र पढ़ा होगा, तो महेश्वर सूत्र से ही प्रत्याहार बनता है। तो इसमें होता अ ई रू, अ ई उ री री। ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, थ का उच्चारण स्थान है। तो थ, थ बोल के देखिए कहां, कहां सवाल निकला है, दांत से। दांत, जीभ कहां लड़ रही है जाके, दांत पर, तो वहां से हो जाएगा दांत, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, त्वम करोसी में संधि है। त्वम करोसी, तो त्वम करोसी में दोस्तों परसवर्ण संधि है। क्लियर हो गया। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यशस्तनोति का संधि विच्छेद है। तो यशः धन तनोति हो जाएगा इसका संधि विच्छेद, ठीक। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर, क्योंकि फोर्टीन तक मैंने आपको बता दिया है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है दोस्तों, राजानम पद किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? राजानम पद किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो द्वितीय विभक्ति एक वचन का रूप है, राजानम। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, नदी पद का सप्तमी एक वचन का रूप है। देखिए सप्तमी, नदी का सप्तमी जो होगा और एक वचन बताना है, ठीक है, तो नदी शब्द का सप्तमी जो एक वचन होगा वह नद्याम होता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, स्थास्यामी रूप है, स्थास्यामी रूप है वो लिट लकार उत्तम पुरुष एक वचन का रूप है। क्वेश्चन नंबर एटीन है, वसतु का या वसतु रूप किस लकार का है? तो लोट लकार का वस्तु रूप होता है। ठीक है, क्लियर। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, उपतटतम में समास है, तो उपतटतम में अव्ययी भाव समास है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और लास्ट क्वेश्चन है, चंद्रशेखर का समास विग्रह है, तो राइट आंसर हो जाएगा चंद्रशेखरे यश शाह। क्लियर। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों इस चैनल से जुड़ जाइए क्योंकि इस चैनल पर सभी सब्जेक्टों का सोल्यूशन कराया जा रहा है। जो भी पेपर हो रहा है पूर्ण रूप से उसका सोल्यूशन हम करा रहे हैं, वह विकल्पी क्वेश्चनों का। आप मैच कराना चाहते हैं घर बैठे सभी सब्जेक्टों का तो आप मैच करा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।